वेलकम बेक तो माई चैनल मोनी चलोची क्लासिस में आपका स्वागत है तो टूड़ी नाव टॉपिक इस दा आई यूबी नॉमनक्लेचर ओफ एंजाइम के बारे में हम पड़ेंगे आई यूबी की फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल यूनियन ऑफ बायोकेमिस्ट ठीक ह जो एंजाइम होता है उसको six classified में divide किया गया है the enzyme can be divide किया गया है six classes के अंदर जो किसके उपर based होती है nature of reaction के उपर जो name होता है enzyme का उसको आप कैसे define करोगे कि ये enzyme होता है enzyme जहां भी होगा मतलब जो भी enzyme होता है उसके पीछे is लगा हुआ हो तो वो समझ लेना कि वो enzyme है the name of enzyme and is age, मतलब enzyme के end में अगर age लगा हुआ हो उसको हम बोलते हैं enzyme, जो consist करता है दो पार्ट को, मतलब first of is the part refer करता है, first part होता है, second part reaction का होता है, enzyme होते हैं, उसकी अगर हम classification करते हैं, nomenclature के according तो वो six type के होते हैं, जैसे कि यहां पर six type के होते हैं, transferase है, oxido reductose है, isomerase है, hydlase है, lyase है, lyase है, ठीक है, यह पाए जाते हैं, जो oxy reductose है, इसके अंदर क्या होती है, oxidase होता है, मतलब oxygen का addition होता है, reductase होता है, oxygen का मतलब negative होता ह dehydrogenate, मतलब hydrogen का negative होता है, यह इसकी तीन type है, enzyme की classification, six types से उसको classify किया गया है, transferase, transferase का, अगर आप जिसे की directly इनको common से समझे, transferase का मतलब होता है, transferring, ठीक है, isomerase का मतलब होता है, structure का change होना, hydrolase का मतलब होता है, water का addition होना, lyase का मतलब होता है, किसी चीज को जोडने और जोड क किसी large molecule की formation होना, oxidoreductose का मतलब होता है, oxygen का, या तो addition होगा, या फिर, उसका मतलब addition होगा, या फिर removal होगा, या फिर hydrogen का addition होगा, ये आता है, तो now start भी, अब हम start करते है, what is the oxidoreductose, this enzyme catalyst oxidation reaction होती है, इसके अंदर, oxidize कैसे होता है, कि जब हम ascorbic acid की अंदर, उसको oxidize कर दे, जब हमारे पास excorbitic acid है, जब आप इसमें oxygen को add करोगे, तो हमें क्या मिलेंगे, water molecule मिलते है, ठीक है, ये AH2 compound है, जब इसमें आप पूरा एक molecule oxygen का add करोगे, तो यहां पे आपको hydronium H2O2 मिलेंगे, dehydrogenation का मतलब क्या होता है, the removal of hydrogen, मतलब इसमें हम क्या बोलेंगे, कि removal होता है hydrogen का from the substrate से, removal होता है hydrogen का from the substrate molecule से, उसे हम बोलते है, dehydrogenated, जैसे कि AH2 molecule है, इसमें से dehydrogen का मतलब है, आप इसमें से hydrogen को remove कर दो, तो hydrogen को remove करोगे, तो A अलग निकल जाएगा, और 2H molecule अलग निकल जाएगे, reductase का मतलब क्या होता है, reductase का मतलब होता है, जब आप nitrate के अंदर oxygen को addition करवाओगे, मतलब, sorry, nitrate compound है आपके पास, जैसे कि मान लिजे ही, आपके पास nitrate compound है, इसके अंदर जब आप hydrogen को add करवाओगे, जब किसको add करवाओगे, hydrogen को add करोगे, तो वहाँ से water molecule तो भार निकल जो है, वहाँ पर, sorry, common सी बात है कि जब आप nitrate compound के अंदर hydrogen को add करवाओगे, तो एक oxygen लिखके जाएगा, means hydrogen का addition होगा, oxygen का removal होगा, तो उसे आप क्या बोलोगी, reductose बोल लगे, कुछ इस प्रकार से, जैसे कि यह हमारे पास क्या है, NO3 compound है, Nd, H2 compound होता है, जब यह hydrogen इसका एक oxygen लिखके जाएगा, तो H2 बाहर निकलेगा, NO2 बनेगा, और Nd, जो है, वो obtained होगा, ठीक है, इस प्रोसेस के जरीए, हमें Nd, जो है, वो obtained होता है, addition होता है, hydrogen का, removal होता है, oxygen का, अब next हमारे पास आता है, transfermise, transfermise का मतलब होता है, the catalytic enzyme होता है, जो transfer करे, catalytic enzyme, जो होता है मतलब catalytic group होता है, वो transfer हो जाए, उसको हम बोलते है, transfermise, means transfer होना, one molecule of another, one, मतलब transfer होना, एक group of molecule का, किसी another group of molecule के साथ, उसको हम बोलते है, transfermise, जैसे कि transfermise का directly मतलब होता है, transfer होना, transfer का मतलब है, कि एक से किसी दूसरी की तरफ जाना, उसे ही हम transfermise बोलते है, तो इसे प्रक तो ट्रांस्फरेज जब एंजाइम काम यूज करते हैं तो एक गुरूप का मोलीकूल होता है वो किसी दूसरे गुरूप के मोलीकूल के साथ एटेच होगा और वो उससे मतलब अलब कंपाउंड की फॉर्मिशन करेगा जैसे की यह कंपाउंड है यह हमारे पास क्या होता है एक गॡरूप और ईक यहां पर किसी की फॉर्मिशन करेगा था allemaal सबतेरे अने वुस्तिन फॉर्मिशन के और सुदोर पास को यह मोलीकूल को साथ तो यहां पर किसी फॉर्मिशन करेगा aseptic acid की formation करेगा किसकी formation करेगा aseptic acid means COH compound CHNH2 तो इसका part है means इतना इसका part है और यहां से यह compound इतना लेगा और इसका यह CH2 COH इसके साथ जुड़ेगा aseptic acid की formation की same यही COH compound अब इसके साथ ऐसे जुड़ेगा ठीक है अब आता है hydrolase, hydrolase का मतलब होता है addition of water, means जिसके अंदर हम क्या बोलेंगे कि doge enzyme जो can be addition करवाए, can be additions of water molecule, जो addition करवादे water molecule का और generally leading and cleavies करवादे subject का, जैसे कि सुक्रोज के अंदर generally addition होगा water का और फिर उसकी cleavies करवादे, cleavies का मतलब है जब इस सुक्रोज के अंदर water का addition होता है तो यह इसको breakdown कर देगा glucose and fructose की form में, यह सुक्रोज का compound है, जब इसके अंदर water molecule add होता है, इसका formula के आता है C12, H22, Oxygen 11 है, जब इसके अंदर water molecule add होता है तो यह हमें C6H12O6 मिलता है, प्लस हमें C6H12O6 मिलता है, इसके अंदर जब आप isomerase enzyme का use करोगे, तो यह glucose 6-phosphate, fructose 6-phosphate के अंदर कनवाट होगा, isomerase का मतलब होता है, जिसका same molecular formula हो, क्या हो same molecule formula हो, but different उसकी structure हो जाए, ठीक है, जैसे कि isomerase का मतलब होता है, enzyme that catalyze करवाते isomeric change, मतलब enzyme catalyze के जैसे enzyme catalyze करवाते isomeric form को, molecular formula सेम रहेगा, structure different हो जाए, glucose 6-phosphate है, iso-phospho-hexoase की presence में, isomerase की presence में, fructose 6-phosphate के अंदर क्या हो जाएगा, convert हो जाएगा, ligase एक enzyme होता है, जो की catalyptic equivalent बनाता है किनी दो molecule की बीच में, catalyptic का मतलब होता है कि यह equivalent bond की formation करता है किनी दो molecule की बीच में, अगर कोई A और B, मान लीजे, दो molecule जब जुड़ते हैं, तो कोई A और B किसी large compound की क्या होगी, formation होगी, two molecules बनेगे and two form of large molecules हमें मिलेगा, asperatic acid होता है, ATP और ammonia का compound है, जिससे aspring, aspringing और AMP और inorganic phosphate हमें उप्टेन होगा, किसकी presence में, aspring नीज एंजाइम की presence में, एंजाइम की ऊपर आके कोई inhibition work करेगा, तो उस time पर क्या होगा, कि जो velocity होती है एंजाइम की, वो क्या होजाएगी, जो velocity होती है एंजाइम की, वो decrease हो जाएगी, ठीक है, क्या होगा, decrease हो जाएगी, जब हम किसी भी inhibition product को किसी एंजाइम के अंदर use करते हैं, तो उस एंजाइम की जो velocity होती है, वो क्या होजाती है, decrease हो जाती है, जो inhibition होता है, यह mainly हमारे पास दो टाइप का होता है, एक होता है competitive, competitive का मतलब होता है competition से, ठीक है, इस inhibition के अंदर competition होगा, किसके बीच में in between, subtract molecule के बीच में, और plus में, किसके बीच में inhibition के बीच में, मतलब क्या होगा competition होगा, एक होता है non competitive, जिसमें कोई competition नहीं होगा, एक होगा feedback mechanism, उनको हम आगे discuss करेंगे, competitive inhibition क्या होता है, कि organic molecule compete करेगा with substrate के साथ, and for it, और वो जाके कहाँ पर bind हो जाएंगे active site के उपर, जिससे जो enzyme की active site होती हो, ब्लोग हो जाएगी, और वहाँ पर आगे चलके कोई reaction नहीं होगी, जैसे कि ये enzyme है, ये inhibitor होता है, साथ में substrate molecule भी होता है, दोनों के अंदर competition होगा, कि कौन पहले जाके active site पर attack हो जाता है, तो जो inhibitor होता है, वो enzyme की active site के उपर जाके attach हो जाता है, तो आगे जो substrate का molecule है, उसके उपर attach नहीं हो पाएगा, कुछ इस प्रकार से, ये हमारे पास enzyme है, ये इसकी active site है, और ये inhibitor होता है, जो कि इसकी safe उपर से ऐसे round है, ये हमारे पास substrate, अगर ये substrate इसकी उपर आके लगता है, इस enzyme की active site के उपर आगर आके उपर लगता है, तो enzyme के अंदर आगे reaction होगी, और अगर ये inhibitor इसके उपर आके लगता है, तो enzyme जोगा वो उसकी active site block हो जाएगी, इसके उपर कोई भी substrate molecule आगे attach नहीं होगा, इसके अंदर condition ये होती है, कि enzyme की structure में कोई changement नहीं होगा, और ये inhibitor होता है, enzyme के साथ एक equivalent bond की formation कर लेता है, कुछ इस परकार से active site बनेगी, active site block हो जाएगी, और substrate molecule को मतलब कोई भी चाबी नहीं मिलेगी, नेक्स्ट आता है non competitive, non competitive का मतलब होता है, जिसमें कोई competition नहीं हो, जैसे कि हमने देखा था कि इसके उपर inhibitor और substrate के बीच में, दोनों के बीच में competition था, कि active site में जाके पहले कौन लगी, बट non competitive के अंदर ऐसा नहीं होता, non competitive का मतलब होता है, कि जो inhibitor होता है वो उसकी active side के उपर attack ना करके उसके किसी भी other side के उपर attack कर देगा और fix होके उसकी जो active side होती है उसकी position को ही change कर देगा means इसका कहने का मतलब यह है कि enzyme जो inhibitor होता है वो attach होगा किसी भी enzyme के उपर जाके attach हो जाएगा ठीक है बट उसकी active side को छोड़के उसके किसी भी place के उपर जाके attach हो जाएगा जैसे वो उसके other place के उपर attach होगा तो उसकी जो active side है उसकी position को change कर देगा ताकि जो subtract का molecule है जिस safe का है वो उसमें perfect ना हो पाए और enzyme की आगी reaction ना हो पाए तो many enzyme can be poisons भी होते हैं non competitive के अंदर जैसे होगे तो cyanide compound आएगा कुछ इस प्रकार से यह आपके पास होगा enzyme यह आपके पास होगा substrate यह होगा आपके पास inhibitor यह inhibitor मतलब ऐसा है इसकी structure में भी different मान लीजे यह यहाँ पर attack ना करके यह इसकी और मान लीजे यहाँ पर attack कर दे यहाँ पर attack कर दे तो यह इसकी जो safe है उस the end product जब combine होता है इसका मतलब यह होता है कि जब product ही मतलब product बना मान लीजे यहाँ से हम देखते हैं कि product बनता है तो product बनके ही उसके उपर ऐसे लगे कि उसकी reaction को stop कर दे कुछ जैसे कि यह हम लिए पढ़ा था कि यह हमारे पास है enzyme यह है competitive inhibition यह competitive inhibition है यह हमारे पास non competitive inhibition है ये feedback में क्या होता है कि मान लीजी ये है इसकी active site, ये है inhibitor, ये inhibitor मान लीजी पहले क्या है, अब product है, ठीक है, ये product ही जब दुबारा से enzyme की साथ react करेगा और इसकी site को बिल्कुल block कर दे, उसको हम क्या बोलते हैं, feedback inhibition बोलते हैं, इसको हम feedback inhibition process भी feedback inhibition process बोलते हैं, तो एक बर हम discuss करें complete को, mechanism में क्या होता है कि हमारे पास है log की mechanism, इसमें क्या है कि enzyme की structure में कोई change नहीं होगा, जैसी की होगी, मतलब जैसा इसकी safe होगा, अगर ऐसा substrate आके लगता है, तो reaction आगे enzyme में reaction होगी, और product की formation हो जाएगी, फिर आता है, मान लीजी ये log की mechanism होता है, इसक इसी substrate molecule के साथ लगेगा, इसमें क्या है कि यहाँ पर producing group लगे होता है, यहाँ पर catalyptic, इसकी safe इसकी according नहीं है, बट जैसे यह गुरूप यहाँ पर आता है, तो यह इसकी according safe अपनी change कर लेता है, और यहाँ पर यह enzyme substrate बनता है, product की formation हो जाती है, फिर in this condition में, inhibition की अगर हम ब कर देगा, active site को block कर देगा, substrate molecule को attach होनी की कोई placement नहीं यह लेगा, non competitive में क्या होता है कि कोई competition नहीं होगा, in between inhibition के बीच में, और substrate के बीच में, inhibition कहीं भी जाके, inhibitor कहीं भी जाके, उसके enzyme के उपर लग जाएगा, और इसकी active site को block कर देगा, इसकी structure को बिगाड देगा, conformational change जला देगा, इसके अंदर, feedback का मतलब होता है, product ही active site के उपर attach हो, और कोई आगी reaction ना होने दे, उसको हम allotropic inhibitions भी बोलते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगी, तो please उसे like, share and subscribe जरूर कीजिएगा, ताकि मेरी आने वाली अगली नई वीडियो की notification आपको सबसे बेले मिल सकी Thank you